ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम जो हमारा next week है उसमें nifty का क्या रोल रह सकता है वो देखेंगे। इन सिंपल हम nifty का ऑप्शन चेन एनालिसिस करेंगे और बाद में Technical analysis करेंगे और उसके ऊपर से एक व्यू निकालेंगे कि Nifty next week कैसा रह सकता है। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं nifty के ऑप्शन चेन एनालिसिस के ऊपर। तो पहले हम एनालिसिस करेंगे ऑप्शन चेन का, बाद में हम Technical analysis करेंगे। तो जो ये हम ऑप्शन चेन एनालिसिस करें वो हमारा वीकली जो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है उसके ऊपर है, मतलब इलेवेंथ जून को इसकी एक्सपायरी है। तो अभी हाल फिलहाल nifty कहाँ है? तो हाल फिलहाल nifty है दस हज़ार एक सौ पचास के आसपास। हम कॉल साइड से रेजिस्टेंस फाइंड करने की कोशिश करेंगे और पुट साइड से सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम पुट साइड देख लेते हैं। तो पुट साइड देखो, आपको सबसे ज्यादा ओआई बिल्डअप कहाँ दिख रहा है? तो पुट साइड मेरे को सबसे ज्यादा ओआई बिल्डअप दिख रहा है नौ हज़ार आठ सौ पे। तो जो हमारा next week होगा उसमें मेन इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो नौ हज़ार आठ सौ नीचे की साइड होगा। और अपर की साइड हम देखें तो सबसे ज्यादा ओआई बिल्डअप मेरे हिसाब से ये दस हज़ार पाँच सौ पे। ओके, सो जो हमारा रेजिस्टेंस हम मान सकते हैं ऑप्शन चेन एनालिसिस से next week का, वो दस हज़ार पाँच सौ हम ले सकते हैं। उससे पहले आपको दस हज़ार तीन सौ पे भी एक अच्छा ओआई बिल्डअप दिख रहा है, लेकिन जो मार्केट का ट्रेंड है वो अभी थोड़ा बुलिश है, इसीलिए मैं दस हज़ार पाँच सौ अपर की साइड लेके जाऊंगा और नीचे की साइड नाइन एट डबल जीरो भी रह सकता है। और उसके आगे का जो लेवल है दस हज़ार पे, उस पर भी एक अच्छी ओआई बिल्डअप है। सो क्या है कि nifty का भी व्यू थोड़ा बुलिश है, तो आप दस हज़ार का रेंज भी ले सकते हो। इन सिंपल दस हज़ार से लेके दस हज़ार पाँच सौ का रेंज आप ऑप्शन चेन से next week के लिए लेके जा सकते हो। तो ये हो गया नॉर्मल ओआई। अभी आप देख रहे हो तो इसमें पुट साइड शॉर्ट बिल्डअप होती हुई दिख रही है। मतलब क्या कर रहे कि जो नीचे के लेवल है उस पर क्या हो रहा है, पी शॉर्ट हो रहा है। तो आप देखिए इसमें क्या है कि नीचे का लेवल पी शॉर्ट हो रहा है, तो मतलब क्या हो कि मार्केट के नीचे जाने के चांस ऑप्शन चेन से थोड़े कम दिख रहे हैं। और अगर आप सामने सी की ओर देखो तो वहां आपको लॉन्ग सी होते हुए दिख रहा है। तो इन सिंपल आपको इससे ये आइडिया लगता है कि मार्केट का व्यू है वो बुलिश next week रह सकता है, लेकिन आपको लाइव में देखोगे तब और बेटर आइडिया आएगा, क्योंकि ये ओआई है, ये चेंज होती रहती है, कभी शॉर्ट में आती है कभी लॉन्ग में आती है, तो आपको देखना पड़ेगा लाइव में क्या हो रहा है। तो इन सिंपल ऑप्शन चेन से हमें क्या मिल रहा है कि ऑप्शन चेन से हमें पता ये लग रहा है कि आपका जो next week है वो बुलिश रह सकता है। एक बार हम इसका ओआई चार्ट भी देख लेते हैं, सो आपको आइडिया है कहाँ सबसे ज़्यादा ओआई है। तो आप ओआई चार्ट इधर देखिए तो सबसे ज़्यादा आपको क्या है कि दस हज़ार पाँच सौ और ये है 9800, वो सबसे ज़्यादा वहाँ ओआई बिल्डअप दिख रहा है। 10,500 पे कॉल है और 9800 पे आपका पुट है। सो इन सिंपल अगर हम क्या है कि ये ऑप्शन से हम देखें तो हमारा जो support resistance होंगे, तो हम ऑप्शन से देखें तो पहले आएगा रेजिस्टेंस तो 10,300 और उसके ऊपर आएगा 10,500। ये next week के लिए है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। और अगर नीचे की साइड देखें तो नीचे पहला आएगा 10,000 और उसके बाद आएगा 9,800। तो ये हो गया ऑप्शन चेन एनालिसिस। अभी हम चार्ट में देखते हैं कि चार्ट में क्या हो रहा है। तो अब हम आ चुके हैं चार्ट के ऊपर। तो पहले हम एस जी एक्स nifty का देख लेते, बाद में हम हमारा जो nifty है उसका देखेंगे। तो ये वन डे का एस जी एक्स nifty का चार्ट है। अभी ये क्या किया, ये नीचे जो लास्ट सपोर्ट था वहीं पे ये सपोर्ट लेके अभी अप आ रहा है। तो इसने क्या किया, ये जो लास्ट रेजिस्टेंस था वो ब्रेक करके अभी अपर चल रहा है। तो इसका देखें हम कि हमारे जो नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो क्या होगा। तो हमें ये जो राइजिंग सपोर्ट लाइन मिल रही है वहाँ ये सपोर्ट ले सकता है। और ये आ रहा है, अगर मैं अप्रोक्स एक एंगल के साथ जाता हूँ तो ये 10,700 से लेकर 10,800 तक आ रहा है। वो नॉर्मली एस जी एक्स nifty है, थोड़ा बहुत हमारे nifty और इसमें चेंज रहता है, लेकिन जो इसका मेन ट्रेंड होता है वही हमारा nifty का भी मेन ट्रेंड रहता है। मतलब इन सिंपल ये दोनों एक ही है, ऐसा आप मान सकते हो। अभी हम देखें कि एस जी एक्स nifty अभी क्लोजिंग कहाँ हुआ है, तो ये क्लोजिंग हुआ है 10,280 पे। तो हमारा जो nifty है वो 10,450 पे है, उसके आसपास है। तो अभी हम ऐसा आइडिया लगा सकते हैं कि मंडे जब मार्केट ओपन हो तो एक गैप अप के साथ आपका मार्केट ओपन हो सकता है, क्योंकि ये क्या है कि एक अच्छा सा आपने इसको बाद में एक रैली देखने को मिली है, इसीलिए क्या है कि नॉर्मली आपको मंडे गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी। फिर भी आपको क्या है कि एस जी एक्स nifty देखना पड़ेगा, क्योंकि ये रात में ही खुल जाता है, ओपन हो जाता है अपने मार्केट से पहले, तो थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा। ये 10,280 है, ये थोड़ा नीचे भी आए, थोड़ा ऊपर भी आए, लेकिन एक आइडिया लगता है कि हमें मंडे आपका मार्केट है गैप अप ओपन हो सकता है। अभी हम जो हमारा nifty है उसका एनालिसिस कर लेते, वहां देखते हैं कौन से इसके सपोर्ट होंगे, कौन से इसके रेजिस्टेंस होंगे और किस रेंज में ये आपका ट्रेडिंग हो सकता है। अब हम आ चुके हैं हमारे nifty के चार्ट के ऊपर। तो ये वन डे का चार्ट है। तो पहले हम देख लेते हैं इसके सपोर्ट क्या होंगे। तो जो हमारा पहला सपोर्ट होगा वो क्या होगा, लास्ट लो, मतलब ये कैंडल का लो जो आ रहा है 9945, मतलब 9950 के आसपास ये लेवल आप मान सकते हो। तो जो हमारा पहला सपोर्ट है, अगर ये नेक्स्ट दिन मार्केट एक दो दिन में अगर नीचे आता है तो 9950 का लेवल आपके लिए सपोर्ट की तरह वर्क कर सकता है। इन सिंपल आप ऑप्शन चेन में भी देखो तो 10,000 पे एक अच्छी ओआई बिल्डअप थी, तो जो आपका 10,000 के आसपास का लेवल है वो सपोर्ट की तरह वर्क कर सकता है। अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला गया तो जो मैंने ये लाइन ड्रॉ की है जो आ रहा है 9700 के आसपास, तो इन सिंपल अगर इसको ये ब्रेक करके नीचे चला जाता है तो जो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट होगा next week के लिए वो होगा 9700 का लेवल। ये हो गए दो हमारे सपोर्ट। अभी हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं, तो जो हमारा पहला रेजिस्टेंस होगा वो होगा आपका 10,180 का लेवल। नॉर्मली अभी nifty इसके पास ही है, मतलब जो हमारा हाई है लास्ट वही ले रहा हूँ। मैंने वो क्यों लिया, तो आप देख रहे हो कि इसका भी हाई उसके पास ही है और इस कैंडल का भी हाई इसके पास है। सो इसीलिए मैंने इसको लिया है। जो हमारा एस जी एक्स nifty है वो ऑलरेडी इसके ऊपर निकल चुका है, तो हो सकता है मंडे आपका मार्केट इसके ऊपर ही ओपन हो। सो हो सकता है कि ये क्या है कि आपको उस दिन ये क्या है कि सपोर्ट की तरह भी वर्क करता हुआ दिखे। मतलब अगर मार्केट ओपन होता है, गैप अप और ये नीचे आता है, तो ये आपका सपोर्ट की तरह वर्क कर सकता है आगे आने वाले फ्यूचर में। सो अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर चला गया हमारा मार्केट, तो हम इसको सपोर्ट की तरह भी देखेंगे। अभी इसके ऊपर हमारे कौन से लेवल होंगे, तो इसके ऊपर जो हमारा फर्स्ट लेवल आता है वो आता है दस हज़ार नौ सौ पंचानवे का लेवल। इन सिंपल हम दस हज़ार तीन सौ का लेवल लेते हैं। तो आप देख रहे हो कि ऑप्शन चेन में भी दस हज़ार तीन सौ का जो लेवल था वो आपको एक अच्छी ओ आई बिल्डअप वहां देखने को मिली थी। और ये लेवल मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो ये कैंडल का लो है, मतलब क्या है कि मैं सिंपली गैप फिलिंग के बारे में देख रहा हूँ। तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिन में आपको दस हज़ार तीन सौ के लेवल पे रेजिस्टेंस लेता हुआ हमारा nifty दिखे। अभी मार्केट बुलिश है तो हो सकता है कि दस हज़ार तीन सौ तो आराम से ये ब्रेक कर दे। अगर इसको भी ये ब्रेक करके ऊपर जाता है तब हमारे रेजिस्टेंस कौन से होंगे, तो इसके लिए भी मैंने क्या है कि एक फिबोनाची से मैंने इसको ड्रॉ किया है। तो अभी मैं इसमें फिबोनाची लगा लेता हूँ। तो अभी मैंने इसमें फिबोनाची लगा दिया है। तो जो हमारा ये एक्सपेंडेड वेव है वही हम देखेंगे। तो देखो इसको और इसको, मतलब ये हाई और ये लो के बीच में मैंने ड्रॉ किया है और अपर के लेवल मैंने जानने की कोशिश की। तो इसमें आप देख रहे हो तो 1.382 का जो लेवल आ रहा है वो हमारे जो लेवल था दस हज़ार तीन सौ उसके आसपास ही आ रहा है। तो इन सिंपल मार्केट में दस हज़ार तीन सौ का लेवल भी रेजिस्टेंस की तरफ फिबोनाची भी सजेस्ट कर रहा है कि रेजिस्टेंस की तरफ वो वर्क कर सकता है। अगर ये इसके भी ऊपर गया तो हमारा जो नेक्स्ट लेवल होगा फिबोनाची से वो दस हज़ार चार सौ चालीस का होगा। अगर ये इसके भी ऊपर गया तो दस हज़ार पाँच सौ सत्तर का लेवल हमें देखने को मिल सकते। तो ये हो गया क्या है कि हमने ऊपर से नीचे ये वेव ड्रॉ किया था। अगर हम क्या है कि बड़ी वेव ड्रॉ करते तब हमें इसमें क्या देखने को मिलता है, तो वो भी हम देख लेते हैं। अभी हमने फिर से एक दूसरा क्या है कि फिबोनाची लगा लिया है। ये इधर से लेके मैंने इधर तक ड्रॉ किया, ये थोड़ी बड़ी वेव है। सो मैंने क्या किया इसको भी ड्रॉ कर लिया। तो देखते हैं इसमें क्या देखने को मिलता है। तो मैं पहले इसको क्या है कि पूरा ड्रॉ कर लेता हूँ, सो आपको भी आइडिया है कि क्या इसमें हो सकते हैं लेवल। तो इसमें आप देख रहे हो तो ये जो इधर से ये नीचे आया था वो लेवल कौन सा था, तो आप देख रहे हो 0.5 का लेवल था। तो मतलब ये इधर से जो अपनी बड़ी वेव है उसका 0.5 से ये नीचे आया था, फिर से ये अब हो गया। तो अभी हम इसके 0.5 को तो इसने ब्रेक करके ऊपर चला गया, तो 0.61 का लेवल हम देखेंगे तो वो कहाँ आ रहा है, तो वो आ रहा है आपका 10,440 के आसपास। इन सिंपल जो हमारी ये छोटी वेव था उसका लेवल भी आ रहा था 10,450 के आसपास। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि जो हमारी ओ आई बिल्डअप थी वो 10,500 पे सबसे ज़्यादा थी। अगर इसके नीचे देखे लेवल तो 10,450 है। तो इन सिंपल क्या है कि दस हज़ार चार 10,850 से लेके 10,500 का जो लेवल है उसको आप एक जोन की तरह रख सकते हो कि ये आपका क्या होगा, रेजिस्टेंस जोन होगा, यहाँ से मार्केट नीचे आने की संभावना ज़्यादा है। तो अभी हमने ये सब जो एनालिसिस किया उससे हमें पता क्या चल रहा है, तो जो हमारा मार्केट है वो next week के लिए उसका जो पहला सपोर्ट होगा, जो मेन सपोर्ट है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो जो उसका पहला सपोर्ट होगा वो 10,000 का होगा। अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला जा रहा है तो 9,800 का होगा। लेकिन मार्केट बुलिश व्यू है तो ऊपर की साइड ही आपको अच्छे अच्छे लेवल देखने को मिल सकते हैं। मतलब मार्केट बुलिश है तो ये 10,000 के पास शायद आए भी ना, मैं ऐसा बोलना चाहता हूँ। ओके, सो आपको देखना पड़ेगा जो नीचे के साइड सपोर्ट है वो 10,000 है और इसको अगर ये ब्रेक करके नीचे चला जाता है तो 9,800 का लेवल। और अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो जो हमारा पहला रेजिस्टेंस होगा वो 10,300 का लेवल होगा। अभी हाल फिलहाल एच जी एक्स nifty भी थोड़ा अप आया तो मैं 10,300 को पहला रेजिस्टेंस मानता हूँ। अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया तो जो 10,450 से लेकर 10,500 का लेवल है, जो एक जोन है, उसको मैं रेजिस्टेंस की ओर मानूंगा। ओके, तो ये हो गया support and resistance. Next week की क्या रेंज रह सकती है, तो मेरे हिसाब से 10,000 से लेकर 10,500 की रेंज next week आपको देखने को मिल सकती है। तो ये था हमारा छोटा सा एनालिसिस nifty के ऊपर, next week nifty क्या कर सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।